नमस्कार दोस्तों, मैं आपका साथी कुलदीप कुमार मेघवाल। मेघवाल का इतिहास या मेघवंश का इतिहास, इसका जो टॉपिक चला हुआ हमारा अगला जो हमारा अगला भाग है, हमारा भाग नंबर चार है। आज हम पढ़ेंगे मेघवंश के जो प्रतिष्ठित या प्रभावशाली राजा हुए हैं उनके बारे में और उनका जो साम्राज्य कहाँ तक फैला हुआ था इसके विषय में आज हम पढ़ेंगे। और आज का टॉपिक हमारा यही है कि मेघवंश के जो राजा थे उनका इतिहास कितना पुराना है तथा वो कौन कौन से राजा हुए हैं, इन सब के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों, प्राचीन समय में बृहत भारत में वर्तमान राजस्थान के मध्य भाग में था। मौर्यों के संग प्रवर्तित कुषाणों के इतिहास की जानकारी सर्वविदित है, लेकिन शासन के संपूर्ण भारत में नहीं था। कुषाणों के पश्चात गुप्त वंश का उदय हुआ। कुषाणों और गुप्तों के बीच के जो समय है भारत के इतिहास में या भारतीय इतिहास में अंधकार का युग कहा माना जाता है। और इसी सिचुएशन में ऐसी इस अवधि के दौरान ऐतिहासिक सामग्री का इतना अभाव हुआ कि यह कहना असंभव होगा कि इस अंतराल में भारत में कितने राज्य थे और कौन कौन से राजवंश थे जिनकी अवधि और राज्य क्या क्या होगा। इसमें समित में कुषाण तथा आंध्र में राजवंश को नाग सन 220 ईस्वी से 230 ईस्वी तक लगभग साम्राज्य के भोगी गुप्त वंश के शासक के, के उत्थान के लिए समय पर सौ वर्ष के बाद भारतवर्ष में इतिहास का इस बिल्कुल का सदा अलिखित रहा है। इस संबंध में जो कुछ सामग्री उपलब्ध है उसका संपूर्ण या पूर्ण विश्लेषण विवेचन नहीं किया जा सकता। मेघवंश या मेघवाल का एक राजवंशीय या ऐतिहासिक राजवंश था। मेघवाल एक राज ऐतिहासिक राजवंश था और इस संबंध में प्रोफेसर विसेंट स्मिथ ने भारत के इतिहास में सिंह अवलोकन करते समय इस बात को फिलिप तथा कार्ल के अनुसार करते हुए उन्हें बिल्कुल पीछे छोड़ दिया और कुछ इतिहासकारों ने इस समय को सामग्री को विश्लेषण करने का प्रयास किया, जिससे अवधि के वाकाटक, भारीसव, मेघ वंश तथा राजवंश उजागर हुए हैं। इसमें वह वाकाटकों के समय में कौशल का एक एक प्रकार से शासक हुआ थे। इस यह लोग मेघ कहलाते थे और मेघों के इतिहास या शासन की सत्ता मध्य देश में रही है और इसका कुछ हिस्सा हरियाणा, मध्य प्रदेश, राजस्थान मेघों का स्थान रहा है। हम बात करते हैं सबसे पहले मेघवंश की या मेघवाल की सत्ता के बारे में बात करते हैं। इनकी ध्रुव कौशाम्बी थी। प्राचीन समय में कौशल प्रदेश में आता था और इनकी सत्ता का विस्तार करते हुए अपनी नौ पीढ़ियों के कारण यह मूल रूप से विद्या शक्ति के समय में जबकि आंध्र प्रदेश विजय प्राप्त की गई और उससे पहले भारसियों के समय तक पहुँचते हैं। विष्णु पुराण के अनुसार कौशला प्रदेश के सात विभागों या सप्त कौशला पुराणों के भी कहा गया है और शासक को बहुत शक्तिशाली तथा बुद्धिमान थे। गुप्तों के समय मेघों के लोग कौशाम्बी या कौशलों के शासकों कौशाम्बी के पुरातत्विक साक्ष्यों से स्पष्ट होता है कि कौशाम्बी के शासन के दौरान सार्वभौम सत्ता में कुषाणों को स्थानांतरित किया, जिससे इस राजवंश का प्रारंभ हुआ। अजय शास्त्री ने की स्थापना के अनुसार प्रतिष्ठित पाठक नरेश महाराज जो मेघराज थे, महाराज मग का राजारोहण से माना जाता है। इसकी स्थापना का समर्थन में प्रोफेसर एस एन रॉय तथा आदि इतिहासकारों ने किया है। तो प्रोफेसर रॉय ने इन नरेशों को बंधुगढ़ से प्राप्त हुए अभिलेखों और कौशाम्बी से प्राप्त अभिलेखों को प्रसंगित कर एक तिथियों का विश्लेषण करते हुए उन्होंने सत्ता को एक सौ उनतीस ईस्वी से लेकर एक सौ चौवन ईस्वी तक बमंदोगढ़ से संबंधित माना जाता है तथा ऐतिहासिक दृष्टि से उन्नीस एक सौ उनसठ से और एक सौ दो सौ सत्रह तक इस संबंध में स्थापना का माना जाता है। मध्य देश की कौशाम्बी तथा बघेलखंड के प्रदेशों में मेघ का अभिभाग रहा है। अभिलिखित साक्ष्यों के आधार पर कहा जाता है कि मेघवाल राज्य की स्थापना एक सौ बीस ईस्वी पूर्व लगभग दो सौ ईस्वी तक फतेहपुर में स्थित किया गया है, लेकिन तीसरी सदी की इतिहासकार का अंधकार समय रहा है। मुद्राओं तथा मेघ राजाओं के नाम से अज्ञात होते हुए उन्हें नव धनदेव तथा रुद्र अंतिम लगाते थे और के पी जायसवाल के पुराणों के अनुसार सही मानते हैं कि राजवंश में नौ शासकों माने जाते हैं। प्रोफेसर एस एन रॉय ने इस पर प्रकाश विमर्श किया तथा उन्हें संभावना व्यक्त करते हुए इस राजवंश की प्रतिष्ठित राज माना गया है और इसमें मेघ, मग और मेघवाल इसके सिक्के से मिलते जुलते हैं और शासक के वंश की स्थापना के बारे में संदेह नहीं है, परंतु इस संदर्भ में सत्ता का संपूर्ण ज्ञात नहीं माना जाता। मेघ राजवंश के प्रमुख शासकों का शासन सत्ता प्रोफेसर गोयल ने निम्न प्रकार कहा है। वाष्टीपुत्र भीमसेन 120 ईस्वी से 140 ईस्वी तक रहा। कोत्सी पुत्र पोटश्री पोटश्री 140 ईस्वी से 170 ईस्वी तक रहा। भद्रमेघ 155 से 175 ईस्वी तक रहा है।
विशिष्ट बौद्ध रहा है एक सौ पचहत्तर से एक सौ चौरासी तक। आज का जो मेघों का इतिहास था, इसके प्रतिष्ठित जो राजा थे उनके बारे में इतना ही। अगला भाग में कल हम पढ़ेंगे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आपका साथी कुलदीप मेघवाल, संस्थापक MEGHWAL VIDYAPEETH।